दोस्तों, आज हम समझने वाले हैं कि जो VCB होता है, vacuum circuit breaker होता है, वो कैसे work karta hai. उसके लिए हम आपको आज practical उसका करके दिखाने वाले हैं कि ये कैसे स्टार्ट होता है, कैसे ऑफ होता है, और जब स्टार्ट होता है तो ये कैसे साउंड करता है, कितना साउंड करता है और कितना टाइम लगता है इसको स्टार्ट होने में। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा vacuum circuit breaker है जो कि 11 केवी का है। इसको हम HT panel भी बोलते हैं, जो हाई वोल्टेज होता है उसके लिए। ठीक है, तो ये जो नीचे का पार्ट होता है इसमें हमारा होता है जो इसकी ट्रॉली होती है उसको नीचे की साइड रखा जाता है पावर सप्लाई के लिए, जो कि इनपुट सप्लाई और आउटपुट सप्लाई को आपस में कनेक्ट करता है। तो इसके नीचे जो है वो हमारा ट्रॉली को रखा जाता है और इसके बाद जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो होता है टोटली हमारा कंट्रोल पैनल। इसके ऊपर सारे कंट्रोल पैनल्स जो कंट्रोल सिस्टम है उसको लगाया जाता है, उसको सेट किया जाता है और यहाँ पर हमारी कंट्रोल सप्लाई होती है, तो यहाँ से जो इसको कंट्रोल करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये एक वोल्ट मीटर लगा हुआ है और ये इंडिकेट कर रहा है कि जो सप्लाई है वो 11 के वी सप्लाई है यहाँ पर दिखा रही है। ठीक है, और इसके बाद जो है उसके बगल में लगा हुआ है हमारा सिलेक्टर स्विच, जो कि अलग-अलग फेस के अगर हमें वोल्टेज चेक करना है किस फेस में कितना वोल्टेज आ रहा है, तो हमें इसको ऑन स्विच को रोटरी रोटेट करना होगा, तो उससे पता लग जाएगा। ठीक है, और दूसरा रोटरी स्विच लगा हुआ है, सिलेक्टर स्विच है, यहाँ पर एक लो-, लोकल रहता है और रिमोट रहता है। अब जिसको हमें सेट करना है उस पर हम सेट कर लेते हैं। और ये ऑन ऑफ स्विच होता है, इसमें एक साइड ट्रिप का सिग्नल होता है, एक साइड न्यूट्रल होता है और दूसरी साइड होता है हमारा क्लोज्ड। ठीक है, और इसके बाद जो नॉब रहती है, अगर हम इसको ट्रिप साइड करेंगे तो हमारा जो पैनल है वो ट्रिप हो जाएगा, और अगर हम क्लोज साइड करेंगे तो ये चालू हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर एक और सिलेक्टर स्विच लगा हुआ है जो कि हमारा 220 कंट्रोल सप्लाई के लिए यहाँ यूज़ किया गया है, तो उसके लिए यहाँ पर लगाया गया है। और ये देखिए हमारा जो है एक रिले लगी हुई है, तो यहाँ पर देखिए जो फीडर प्रोटेक्शन रिले है वो यहाँ पर लगाई गई है। इसके बाद एक ट्रिपेक्टर मीटर भी लगाया गया है जो के डब्ल्यू एच को बताता है, वोल्टेज बताता है, करंट बताता है और जो पावर फैक्टर है उसको भी बताता है। तो इसके लिए हमें जब भी हमें कोई भी चीज़ देखनी होती है तो हम इसमें भी देख सकते हैं, ये इसमें सब कुछ इंडिकेट करता है। तो देखिए इसके बाद जो है वो एक मल्टी फंक्शन मीटर भी लगाया गया है, एम एफ एम मीटर जो है उसको भी लगाया गया है। और उसके ऊपर जस्ट ऊपर वहाँ पर सारे इंडिकेटर लगाए गए हैं हमारे सभी पैनल्स के लिए, सभी जो कंट्रोल सिस्टम है हमारे सबके लिए ये इंडिकेटर लगाए गए हैं। और इसके बाद ऊपर लगाए गए हैं रिलेस, जो हमारे सभी के अलग-अलग रिलेस हैं। तो देखिए सभी जो हमारे जो इसके लोड पे जो भी कनेक्ट है तो उसके लिए सेफ्टी के लिए जो रिले हैं वो लगाई जाती हैं। जैसे ट्रांसफार्मर है तो उसके लिए भी हमारे सारे रिले लगती हैं, ऑयल टेम्परेचर, बाइंडिंग टेम्परेचर सबकी रिले है वो अलग-अलग लगाई जाती है। और मेन रिले होती है ये हाई स्पीड ट्रिपिंग रिले होती है जो रिले 86 होती है, तो इसको भी लगाया जाता है। तो देख लेते हैं कि जो पैनल है वो स्टार्ट कैसे होता है।
और तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम इसको ऑफ़ करेंगे क्योंकि जो हमारा पैनल है अभी स्टार्ट है, जो ट्रांसफार्मर है वो अभी हमारा चार्ज है और ये जो हमारी जो पावर कंडीशनिंग यूनिट है वो चालू है। तो हम क्या करेंगे, अभी सबसे पहले इसको बंद करके देखेंगे कि बंद करने पर ये किस प्रकार से साउंड करता है। तो देखिए इसको हमें ट्रिप के साइड घुमाना होगा। तो देखिए जो बंद है वो कुछ साउंड करता है, कुछ आवाज़ करता है बंद होने में, और ये बंद बहुत ही आसानी से हो जाता है, बिल्कुल ही स्मूथली कोई भी कर सकता है, छोटा बच्चा भी इसको ऑन ऑफ कर सकता है। तो देखिए हमारा जो सब कंट्रोल पैनल्स हैं वो ऑफ हो गए हैं, ट्रांसफार्मर ऑफ हो गया है और यहाँ पर इंडिकेटर भी दिखा दिया है पैनल ऑफ का, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पर देखिए यहाँ पर करना होगा क्लोज साइड घुमाना होगा। तो देखिए क्लोज साइड घुमाने के बाद जो है वो हमारा पैनल है वो स्टार्ट हो जाता है और जो ट्रांसफार्मर है वो भी ऑन हो जाता है। ये थोड़ा साउंड इसलिए ज़्यादा कर रहा है क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पावर कंडीशनिंग यूनिट है वो ज़्यादा आवाज़ करते हैं जब स्टार्ट होती है, कॉन्टैक्ट लगता है उसका, और जो ट्रांसफार्मर है वो भी स्टार्ट होने में जो आवाज़ करता है, लेकिन जो हमारा जो पैनल है उसकी आवाज़ बहुत कम होती है, इसकी ज़्यादा आवाज़ नहीं होती है, वो बहुत ही इशारे में स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए इसमें रिले कैसे work करती हैं, इसका सबसे अच्छा एडवांटेज होता है इस पैनल का। तो देखिए ये जो रिले लगी हैं, जैसे हमारे ट्रांसफार्मर की कोई रिले है तो ट्रांसफार्मर में अगर छोटा सा भी कोई फॉल्ट आता है तो ये जो रिले हैं उसको सेंस कर लेती हैं। फिर इसको सेंस करने के बाद ये रिले क्या करती हैं, जो हमारी हाई जो हाई ट्रिपिंग रिले है तो उसको सिग्नल दे देती हैं। तो ये प्रक्रिया एक सेकंड के अंदर, एक सेकंड या दो सेकंड के अंदर ही ये सब कुछ समझ लेते हैं और इस पैनल को, ये वाली जो रिले है इस पैनल को ट्रिप करा देती है, जिससे जो हमारा आगे का फॉल्ट है बड़ा फॉल्ट होने से बच जाता है। तो ये बहुत ही फ़ायदे होता है इस पैनल का, ये बहुत ही सेंसिटिव होता है और फॉल्ट को बहुत ही जल्दी पकड़ लेता है। दोस्तों अगर आप इस पैनल के बारे में बिल्कुल डिटेल में समझना चाहते हैं इसकी वर्किंग को, कि जो पैनल है उसमें जो vacuum circuit breaker इसका क्यों नाम रखा गया है और इसमें वैक्यूम होता क्या है, तो इसको डिटेल में समझने के लिए हमने इसके लिए एक वीडियो अपलोड किया हुआ है चैनल पे। उसके लिए हम डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी दे देंगे, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं। तो इसमें हमने आपको बिल्कुल डिटेल में बताया है कि ये पैनल कैसे work karta hai, कैसे इसकी वर्किंग होती है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।